kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का kelanchal times पे और मैं हूं आपके साथ सपना ठाकुर। पाकुड़ में open sky smart school Pakur के बच्चों को शैक्षणिक भ्रमण और वनभोज हेतु भोगनडीह रवाना किया गया। विद्यालय के निदेशक मनोज कुमार भगत ने बच्चों को हरी झंडी दिखाकर भोगनडीह के लिए रवाना किया। भोगनडीह प्रकृति की गोद में बसा ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और धार्मिक महत्व का एक दर्शनीय स्थल है। बच्चों को भोगनडीह के महत्व के बारे में समझाते हुए शिक्षकों ने बताया कि भोगनडीह हमारे महान स्वतंत्रता सेनानी सिदो कान्हू की जन्मभूमि और कर्मभूमि है। हालांकि भारतीय इतिहास की ज्यादातर पुस्तकों में आजादी की पहली लड़ाई के तौर पर अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का उल्लेख किया गया है, लेकिन शोधकर्ताओं और जनजातीय इतिहास के विद्वानों का एक बड़ा समूह 30 जून 1855 को झारखंड के एक छोटे से गांव भोगनडीह से शुरू हुए हूल को देश का प्रथम स्वतंत्रता जन क्रांति मानता है। इस क्रांतिकारी के नायक सिदो कान्हू थे, जो मौजूदा झारखंड के साहिबगंज जिला अंतर्गत बरहेट प्रखंड के भोगनडीह गांव निवासी चुन्नी मुर्मू की संतान थे। उन्होंने अंग्रेजों और जमींदारों की दमनकारी नीतियों के खिलाफ 30 जून 1855 को भोगनडीह में विशाल जनसभा बुलाई थी। पाकुड़ में open sky smart school Pakur के बच्चों को शैक्षणिक भ्रमण और वनभोज हेतु भोगनडीह रवाना किया गया। विद्यालय के निदेशक मनोज कुमार भगत ने बच्चों को हरी झंडी दिखाकर भोगनडीह के लिए रवाना किया। भोगनडीह प्रकृति की गोद में बसा ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और धार्मिक महत्व का एक दर्शनीय स्थल है। बच्चों को भोगनडीह के महत्व के बारे में समझाते हुए शिक्षकों ने बताया कि भोगनडीह हमारे महान स्वतंत्रता सेनानी सिदो कान्हू की जन्मभूमि और कर्मभूमि है। हालांकि भारतीय इतिहास की ज्यादातर पुस्तकों में आजादी की पहली लड़ाई के तौर पर अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का उल्लेख किया गया है, लेकिन शोधकर्ताओं और जनजातीय इतिहास के विद्वानों का एक बड़ा समूह 30 जून 1855 को झारखंड के एक छोटे से गांव भोगनडीह से शुरू हुए हूल को देश का प्रथम स्वतंत्रता जन क्रांति मानता है। इस क्रांतिकारी के नायक सिदो कान्हू थे, जो मौजूदा झारखंड के साहिबगंज जिला अंतर्गत बरहेट प्रखंड के भोगनडीह गांव निवासी चुन्नी मुर्मू की संतान थे। उन्होंने अंग्रेजों और जमींदारों की दमनकारी नीतियों के खिलाफ 30 जून 1855 को भोगनडीह में विशाल जनसभा बुलाई थी। पाकुड़ में राष्ट्रीय आपदा मोचन बल पटना की टीम ने शहर के गोकुलपुर स्थित पुराना police लाइन मैदान में आपदा से बचाव को लेकर मॉक ड्रिल किया।
जिसमें अनुमंडल पदाधिकारी हरिवंश पंडित, प्रशिक्षु डीएसपी अजय आर्यन, जिला पंचायती राज पदाधिकारी कंचन कुमारी बुदोलिया और एनडीआरएफ के असिस्टेंट कमांडेंट संतोष कुमार मुख्य रूप से मौजूद थे। इस दौरान किसी भी आपदा से बचाव के लिए मॉक ड्रिल किया गया। कार्यक्रम के दौरान बताया कि किसी भी आपदा से कैसे बचा जा सकता है। इस दौरान प्रारंभिक सूचना किसे देनी चाहिए। एसडीओ ने कहा कि किसी भी दुर्घटना और आपदा से कैसे बचा जाए और किसी व्यक्ति को आपदा से कैसे निकाला जाए, इसको लेकर विस्तृत जानकारी भी दी गई। मॉक ड्रिल में स्वास्थ्य विभाग, अग्निशमन सहित अन्य विभाग ने हिस्सा लिया। मौके पर एनडीआरएफ के police निरीक्षक सूरज कुमार, अवर निरीक्षक रंजीत कुमार, सीआई देवकांत सिंह सहित अन्य मौजूद थे। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अपने प्राणों की आहुति देने वाले शहीदों की स्मृति में मंगलवार को समाहरणालय परिसर में उप विकास आयुक्त मोहम्मद शाहिद अख्तर, अपर समाहर्ता मंजूरानी स्वासी, अनुमंडल पदाधिकारी हरिवंश पंडित, जिला पंचायत राज पदाधिकारी कंचन कुमारी समेत अन्य पदाधिकारियों और कर्मियों ने दो मिनट का मौन रखकर उनके बलिदानों को याद कर शहीदों के प्रति श्रद्धा सुमन अर्पित की। पाकुड़ में सदर प्रखंड पाकुड़ स्थित सभागार में फाइलेरिया बीमारी हेतु एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित की गई। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी पाकुड़ डॉक्टर गुफरान आलम ने की, जिसमें सभी सदर प्रखंड पाकुड़ के सभी मुखिया इस कार्यक्रम में उपस्थित रहे। प्रशिक्षण में पीसीआई के डीएमसी अमित कुमार अग्रवाल ने बताया कि फाइलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम 10 फरवरी से चलेगा। 10 फरवरी को लोगों को बूथ में फाइलेरिया रोधी दवा का सेवन कराया जाएगा, जबकि छूटे हुए लोगों को 11 फरवरी से 25 फरवरी तक डोर टू डोर जाकर दवा खिलाई जाएगी। उन्होंने कहा कि अभियान के दौरान दो प्रकार की दवा का सेवन करना अनिवार्य है। उन्होंने आगे कहा, फाइलेरिया की दवा खाली पेट में नहीं खानी है। तो वहीं गर्भवती महिलाओं को दो वर्ष से कम उम्र के बच्चों को, गंभीर रूप से बीमार व्यक्ति को भी फाइलेरिया की दवा नहीं खिलाई जाएगी। उन्होंने बताया कि अभियान को सफल बनाने के लिए जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। कार्यक्रम में पाकुड़ प्रखंड के सभी मुखिया, बीपीएम, केटीएम, एमपीडब्ल्यू, पीरामल फाउंडेशन से प्रखंड समन्वयक समेत अन्य उपस्थित। आगामी 2 फरवरी को राहुल गांधी के भारत जोड़ो न्याय यात्रा के पाकुड़ आगमन पर सदर प्रखंड के नसीबपुर में आयोजित राहुल गांधी के जनसभा स्थल का congress के प्रदेश महासचिव उदय लखमानी ने निरीक्षण किया। निरीक्षण के क्रम में कार्यकर्ताओं को उदय लखमानी को कई आवश्यक निर्देश दिए गए। उन्होंने कहा कि आगामी 2 फरवरी को राहुल गांधी का न्याय यात्रा पाकुड़ पहुंचेगा। कार्यक्रम की तैयारी को लेकर कार्यकर्ता जोर शोर से तैयारी में जुट गए हैं। मौके पर जिला महासचिव सोनू आलम, जिला सचिव मोफीज अंसारी, कसम शेख, अनिकुल शेख, धनंजय रविदास, सम्राट शेख डामिल, डालिम शेख, नसरुल्ला शेख, ताजमुल शेख, मोफिजुल शेख सहित अन्य उपस्थित थे।
चौदह तारीख से हमारे माननीय आदरणीय राहुल गांधी जी मणिपुर से न्याय की यात्रा को आरंभ किया है। ये यात्रा 6700 किलोमीटर की है। मुंबई में इसकी समाप्ति होगी और बहुत खुश खुशी की बात है कि राहुल गांधी जी हमारे झारखंड में दो फरवरी को प्रवेश कर रहे हैं। उसी के लिए आज हम लोग गांव-गांव घूम रहे हैं ताकि सभी लोग यहाँ पे एकत्रित होके हमारे आदरणीय राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिला के न्याय हक की यात्रा जो उन्होंने चालू किया है, उस यात्रा को सफल बनाने का काम करें और इस देश को मजबूती देने का काम हमारे राहुल जी कर रहे हैं। आज जो देश के अंदर नफरत फैलाई जा रही है, गरीबों के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है, किसानों के साथ खिलवाड़ हो रहा है और जो आज बेरोजगारी चरम सीमा पे और महंगाई चरम सीमा पे है, उसके चलते हमारे राहुल गांधी जी आज देश को मजबूत करने के लिए न्याय की यात्रा को उन्होंने निकालने का काम किया है और सभी जाति धर्म के लोगों ने इस पे भाग लिया है। इसके पहले भी इन्होंने यात्रा किया था और अब जो है ये न्याय की यात्रा है। आज जो लोकतंत्र को कुचलने का काम किया जा रहा है, देश के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, उस लोकतंत्र को बचाने के लिए हमारे राहुल गांधी जी एक 6700 किलोमीटर की यात्रा कर रहे हैं ताकि देश को एकजुट होकर इस देश को बचाने का काम और देश को मजबूती करने का काम किया जाए। सभी भाइयों से हम लोग का अनुरोध है कि सभी क्षेत्र के लोग, सभी ग्राम के लोग, झारखंड के लोगों से हमारा निवेदन है कि यहाँ पे उपस्थित होकर इस यात्रा को सफल बनाएं और हमारे राहुल गांधी जी के हाथों को मजबूत करने का काम करें। धन्यवाद।
भाजपा के प्रेस अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने राज्य के जिला अध्यक्षों की सूची जारी की। पाकुड़ जिले के जिला अध्यक्ष अमृत पांडे को भाजपा जिला अध्यक्ष का फिर से कमान सौंपा गया। अमृत पांडे दूसरी बार जिला अध्यक्ष के पद पर बने रहे। इसे लेकर भाजपा कार्यकर्ताओं में काफी हर्ष का माहौल है। नवनियुक्त जिला अध्यक्ष को बधाई देने का दौर जारी है और कई कार्यकर्ता ने जिला अध्यक्ष से मिलकर माला पहनाकर तो सोशल मीडिया में बधाई देने का दौर जारी है। जिला अध्यक्ष अमृत पांडे ने झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री सह भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और संगठन महामंत्री करणवीर सिंह को धन्यवाद देते हुए कहा कि पार्टी ने मुझे तो जो जिम्मेदारी दी है उसे मैं निभाऊंगा। तो ऐसी तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहें kelanchal times.